लोटस आयर्बदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौदरी आज हम बात करेंगे धूप में काली पड़ गई है तो इन तरीकों से करें गुलाब जल का इस्तेमाल तो आए शुरू करतें आज का वीडियो कि दूप हमारी तोचा को सीध्य तोर पर प्रभावित करती है जब हम लंबे समय तक दूप के संपर्क में रहते हैं तो इससे तोचा पर कि रेड़नेस नजर आने लगती है साथी तोचा काली भी पर जाती है दूप का कारण भी बन सकती है अगर आप भी दूप में अधिक समय बिताते हैं और इससे आपकी तोचा काली पर गई है तुचा से छुटकारा पाने के लिए गुलाब जल का इस्तेमाल कैसे करें धूप में काली पढ़ गई तुचा से छुटकारा पाने के लिए गुलाब जल का इस्तेमाल गुलाब जल और एलोबेरा गुलाब जल और इलोबेरा दोनों natural ingredients हैं धूप में काली पढ़ गई तोचा से छुटारा पानी के लिए आप गुलाब जल में इलोबेरा मिक्स करके लगा सकते हैं इसके लिए आप दो चम्मच इलोबेरा जेल लें इसमें गुलाब जल मिलाएं और प्रिवहवित तोचा पर लगाएं 15-20 मिनट के बाद इसे ऐसे ही छोड़ दें फिर आप गुनगोने पानी से तोचा को साफ करने गुलाब जल और एलोबेरा तोचा की redness और darkness को कम करने में मदद करती है गुलाब जल सीधे लगा है आप चाहें तो गुलाब जल को सीधे भी सीधे तोवर पर तोचा पर लगा सकते हैं इसके लिए आप नेश्रल गुलाब जल लें इसे cotton की बाल की मदद से अपनी तोचा पर लगाएं आप 10-15 मिनिट तक इसे तोचा पर लगा रहने दें आप चाहें तो गुलाब जल को रात भर लगा कर भी छोड़ सकते हैं गुलाब जल धूप में जुलसी तोचा को ठीक करने में मदद करता है गुलाब जल तोचा को सांत तो ठंडा रखने में मदद करता है आप गुलाब जल को नहाने के पानी में भी मिला सकते हैं गुलाब जल और मुल्तानी मिट्टी आप गुलाब जल और मुल्तानी मिट्टी को मिक्स करके भी अपने चेहरे पर लगा सकते हैं मुल्तानी मिट्टी धूप की बज़े से काली पढ़ गई तोचा से छुटकरा दिलाती है, साथ ही ओईली स्कीन से भी छुटकरा दिलाती है, अगर आप गुलाब जल और मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल करेंगे तो इससे चेहरे पर निखार आएगा और चमक बढ़ेगी इसके लिए आप 3-4 चमक बेसल लें, इसमें गुलाब जल और हल्दी मिक्स करें, आप इस पेश्ट को प्रभवित तोचा पर लगाएं, 15-20 मिनिट के बाद चेहरे को पानी से साफ कर लें, सब्दा में 2-3 बार इस फेस्पेक को लगाने से आपकी समस्या से काफी राहत मिल तो यह ता हमारा आज का वीडियो, आपको कैसा लगा, कमेंट करके जूर बताएं, धन्यवाद